आज हम मिनटों में ब्रेकफास्ट बनाकर तैयार करेंगे। इसे बनाना बहुत आसान होता है। इसे हम सिर्फ प्याज से बनाएंगे, बिल्कुल भी हरी सब्जी का हमने यूज नहीं किया है, तो आप ज़रूर बनाइएगा। चलिए हम फटाफट से अपने ब्रेकफास्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं।
नमस्ते मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं आशा रखती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप अपना ख्याल भी रखते होंगे। तो आज हम सिर्फ प्याज से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। देखिए, कभी-कभी ऐसा सभी के घर पे हो जाता है, मेरे भी साथ ऐसा होता है और आपके भी साथ ऐसा होता होगा कि घर पे कोई भी सब्जियां नहीं होती और समझ में नहीं आता कि हम क्या बनाएं। और प्याज घर पे अगर रहे तो आप इजीली इस नाश्ते को बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप मेरे ही तरीके से बनाइएगा, मेरे ही तरीके से आप ट्राई करिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। और बनाना इसे बहुत आसान है, मिनटों में आप इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। और आप बनाइएगा, खाइएगा और प्यारा सा कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, पसंद आ जाती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप इस टाइम आ ही गए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। सब्सक्राइब लाल कलर का है और फ्री में सब्सक्राइब है। साइड में दी हुई बेल आइकन की छोटी सी घंटी भी होगी, उसे भी आपको ऑल पे क्लिक कर लेना होगा। और आप मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।
आप ऐसे नाश्ता ज़रूर बनाइएगा। देखिए हमें क्या चाहिए। यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च ले रखी है जिसे मैंने रफली चॉप कर रखा है। एक इंच का टुकड़ा मैंने बीच से कट कर लिया है और पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ चाहिए हमें। पाँच मैंने प्याज ले रखी है। अगर आपके पास कोई भी सामान ना हो, कोई भी नाश्ता बनाने के लिए सब्जियां ना हो, तो आप सिर्फ प्याज से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं और मिनटों में ये बनकर तैयार भी हो जाएगा। एक कप मैंने छानी हुई सूजी ले रखी है। आप ध्यान रखिएगा कि आपको बारीक वाली सूजी लेनी है, मोटी वाली सूजी आपको नहीं लेना है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो आप मिक्सी जार में थोड़ी देर चला के पीस लेंगे तो पतली हो जाएगी। यहाँ पे ले रखी है मैंने फ्रेश धनिया कटी हुई और ये तीखी लाल मिर्च पाउडर। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखी लाल मिर्च पाउडर को स्किप कर दीजिएगा, इसकी जगह आप काली मिर्च का पाउडर यूज कर लीजिएगा जिसे ब्लैक पेपर कहते हैं। और ये मैंने नमक ले रखा है, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये मैंने गरम मसाला ले रखा है, हल्दी पाउडर। इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं चाहिए। मैंने ये मिक्सी का जार ले लिया है और मिक्सी के जार में हम अपनी प्याज को कट करके डाल देते हैं। सारे प्याज को मैंने काट कर डाल दिया है और अब हम इसमें ये कटी हुई हरी मिर्च, अदरक और लहसुन भी साथ में डाल देंगे। आप चाहें तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं और फटाफट से हम इसे पीस कर तैयार कर लेंगे। प्याज को हमने अच्छी तरीके से पीस लिया है और देखिए एकदम फाइन पीस कर प्याज तैयार हो गई है। एक भी चंक्स इसमें नहीं है, एक भी टुकड़े। अच्छी तरीके से आपको ऐसे ही प्यूरी तैयार कर लेनी है। तो अब हम ले लेंगे फटाफट से एक बाउल और बाउल में सारा ट्रांसफ़र कर देंगे।
सारे प्याज को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है बाउल में और अब हम इसमें ये छानी हुई एक कप सूजी डाल देंगे। हम इसमें कुछ मसाले भी ऐड करेंगे जो हमने ले रखा है। सारे मसाले डालने के बाद अच्छी तरीके से हम ऐसे ही पहले मिक्स कर देंगे, पानी हम बाद में डालेंगे। मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है सूजी को और अब हम इसमें डालेंगे पानी और पानी हम मिक्सी जार को धुल के डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें पानी डालते हुए देखिए बैटर अच्छा सा तैयार कर लिया है और अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि हमारी सूजी अच्छी तरीके से फूल जाए। सूजी पानी पीने में काफ़ी ज़्यादा मास्टर होती है। कवर कर देंगे हम, छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट बाद हम सूजी को चेक करेंगे और देखिए कितनी बढ़िया अच्छी तरीके से सूजी हमारी फूल गई है और अभी इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक है तो थोड़ा पानी हम इसमें और ऐड कर देंगे। अच्छी तरीके से हम पानी को मिक्स कर लेंगे अपनी सूजी में। मैंने अच्छी तरीके से बैटर में पानी को मिक्स कर दिया है और इसकी टोटल एक कप पानी का यूज़ किया है। एक कप सूजी थी, यानी कि रवा सेमोलिना एक कप था और एक कप ही हमें पानी लगा है। तो आप ज़रूरत के हिसाब से ही पानी डालिएगा, कम ज़्यादा नहीं करना है पानी। और अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया डालने के बाद हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मैं इस नाश्ते को उनके लिए बना पास कोई सब्ज़ी ना हो। अगर आपके फ्रिज में कोई और सब्ज़ियाँ पड़ी हो, जैसे कि गाजर, शिमला मिर्च या फिर टमाटो वगैरह, वो भी आप काट के डाल सकते हैं। आपको इसमें बेकिंग सोडा ही डालना है, बेकिंग पाउडर नहीं डालना है, जिसे मीठा सोडा बोलते हैं। और आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है और अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। आप ध्यान रखिए, जब आप फटाफट से बनाने लगें तभी आपको सोडा मिक्स करना है, उसके पहले आपको बेकिंग सोडा नहीं डालना है। मान लीजिए अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें इनो भी डाल सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा आपका नाश्ता कर तैयार हो जाए। तवे को मैंने पहले से ही गर्म कर रखा है। देखिए, कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है कि नॉन स्टिकी पैन नहीं है, तवा नहीं है, तो कैसे बनाएं। तो मैं रेगुलर यूज होने वाले तवे पे ही आपको इस नाश्ते को कंप्लीट करके दिखाऊंगी। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और अब हम फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें तवे को ग्रीस करना होगा। हम इसमें ऑयल डाल के तवे को थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे ताकि हमें नाश्ते को पलटने में आसानी हो जाए, इजीली पलट जाए नाश्ता हमारा। तवे को मैंने अच्छी तरीके से ग्रीस कर लिया है और फ्लेम लो टू मीडियम ही होनी चाहिए। अब हम फटाफट से डाल देंगे इसके ऊपर अपने इस बैटर को जो हमने तैयार कर, हम इसमें दो चम्मच डालेंगे, उससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। थोड़ा सा हम इसे फैला देंगे इस तरीके से, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, इतना ही हम इसे फैला देंगे। और हम इसे कवर करके पकाएंगे। कवर करने से ये होगा कि ये जल्दी पक जाएगा और गैस, गैस की हमारी बचत हो जाएगी।
बैटर को मैंने पूरे तवे पे फैला दिया है और अब हम इसे कवर करके पकाएँगे। फ्लेम लो टू मीडियम ही रखना है। मैं आपसे बार बार कह रही हूँ, फ्लेम हाई रखेंगे तो ये कच्चा रह जाएगा और ऊपर से जल जाएगा। तो फटाफट से हम इसे कवर कर देंगे। कुछ लोग देखिए परेशान हो जाते हैं कि इसके साइज़ का प्लेट नहीं है, तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आप ले लीजिए प्रेशर कुकर का ढक्कन और इस तरीके से इसके ऊपर रख दीजिए, इजीली कवर हो जाएगा। आपको प्लेट की कोई ज़रूरत नहीं है और इसे हटाना भी काफ़ी आसान होता है। थोड़ी देर बाद हम अपने नाश्ते को खोल के देख लेते हैं और देखिए साइड कितनी बढ़िया तरीके से पक रही है। ये लेयर अभी काफ़ी ज़्यादा कच्ची है तो थोड़ा सा हम इसके ऊपर ऑयल इस तरीके से और डाल देंगे ताकि नीचे वाली भी लेयर अच्छी तरीके से पक जाए जब हम इसे पलटें इस तरीके से। और वापस से हम इसे कवर कर देंगे अच्छी तरीके से पकने के लिए। दो मिनट बाद हम अपने नाश्ते को खोल के देख लेते हैं और देखिए कितना बढ़िया तरीके से सिक चुका है और काफ़ी अच्छे से फूल भी गया है। तो साइड को हम आराम से इस तरीके से हटा लेंगे। पहले आप आराम आराम से साइड को निकाल लीजिएगा ताकि पलटने में आसानी हो जाए। देखिए कितना इजीली साइड निकल रही है। ऐसे ही हमें साइड को पहले छुड़ा लेना होगा और अब हम इसे दूसरी साइड होने के लिए पलट देंगे। कितना फूला फूला बना है, आप भी ज़रूर बनाइएगा इस तरीके से। और पलटने के बाद हम थोड़ा सा इस तरीके से साइड से दबाएंगे और वापस से हम इसे कवर कर देंगे पकने के लिए। दो मिनट बाद हम इसे फिर से खोल के देखेंगे और देखिए कितना बढ़िया पका है। दूसरी साइड भी हम इसे पलट के देख लेते हैं कितने अच्छी तरीके से पक चुका है। बहुत ही अच्छा बनता है ये नाश्ता। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और काफ़ी ज़्यादा फूला है ये नाश्ता। आप ऐसे ज़रूर बनाइएगा। अब हम इसे फटाफट से रख लेंगे एक प्लेट में और सेम इसी तरीके से अपने सभी नाश्ते को हम बना लेंगे। वापस से मैंने तवे को ग्रीस कर दिया है और इसमें हम फिर से डाल देंगे अपने बैटर को और थोड़ा सा ऐसे फैलाते जाएंगे। देखिए कितना आसान है इसे बनाना, एकदम इजीली उठ भी जाता है तवे से। आपको रिक्वेस्ट करने की कोई ज़रूरत भी नहीं होती। इस तरीके से थोड़ा सा ही हम फैलाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं फैलाएंगे। ये काफ़ी ज़्यादा फूले फूले बनते हैं और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एनर्जी से भरपूर है ये नाश्ता और मिनटों में बनकर तैयार भी हो जाता है। बस इतना ही हम इसे फैलाएंगे और वापस से हम इसे कवर कर देते हैं। दो मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। अगर नाश्ते को आप आराम आराम से पकने देंगे तो इजीली ये पलट जाएगा, वरना अगर जल्दबाजी करेंगे तो ये टूट जाएगा तवे पे ही। फिर आपको लगेगा कि मेरे जैसा आपका नाश्ता नहीं बना है। इसलिए आप एकदम धीमी आंच रखिएगा और अच्छी तरीके से पकने के बाद ही इसे पलटिएगा तो रिजल्ट आपका बहुत ही अच्छा आएगा।
सारा ब्रेकफास्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही यमी बनता है। बनाना इसे बहुत आसान है, पलटना भी आसान है। बस आप लो टू मीडियम फ्लेम रखिएगा और अच्छी तरीके से सिक जाने दीजिएगा। देखिए मैंने एक छोटू सा बना लिया है क्योंकि बैटर थोड़ा सा बच गया था। तो ऐसे ही आपको पकाना है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और अच्छी तरीके से पक गया है, कहीं से भी कच्चा नहीं है। और उतने ही ओनियन यानी कि प्याज में मैंने देखिए यहाँ पे चार से पाँच नाश्ते को अपने बनाकर तैयार कर लिया है और मिनटों में बनकर तैयार भी हो गया है। तो आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ इसे सब करिए, खाइए, बहुत ही यम्मी लगेगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं आप मेरे या फिर आप फर्स्ट टाइम आ ही गए हैं तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। मिलती हूँ मैं आपसे अगले वीडियो के साथ, तब तक आप मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। बाय बाय मेरी यूट्यूब फैमिली।